रामगर कैथा इस्थित प्राचिन सिव मंदिर प्रांगन में शावन के अंतिम सुम्वारी को लेकर विशेश व्यवस्था की जा रही है राजिस महतोग सावन की अंतिम सुम्वारी को लेकर रामगर कैथा इस्थित प्राचिन सिव मंदिर में पूजा करने आने वाले सरधालों के लिए विशेश व्यवस्था की जाएगी जिसमें सरधालों के लिए प्रषाद वस्थ सर्बत का वितरन किया जाएगा जिसकी जानकारी मंदिर कमेटी के अध्यक्च राजिस कुमार मातों ने दी इस दावरान मौके पर अमित कुमार विशाल सिंग राठोर ग्रिश कुमार सहित कई लोग उपस्ति थे इस उठ्यक्च के सावर मातों में कमेटी के द्वारा हमलोग बिशी समंदीर का जो दरवार है उतको फूल से माला करसे सजाने का कारीकरम रखे हैं साथी साथ दीन में आपका भक्ती जागरन का साथी साथ आपका भंडारा का व्यायोजन किया जाएगा जिसमें सुबस से ही आपका भंडारे में खीर का भोग, सुजी का भोग, आपका सरबत, रसना पानी का वेवस्था किया गया है काजाता है ये काफी प्राचीन सिव मंदिर है रामगड की धरोहर है और कल अंतिम सुमारी पे दो साल जो गैप रहा किया है कोरोना को लेके तो कल अधिक धीर जतानी की संभावना है जिसे देखते हैं पर सासन की क्या वेवस्था यहाँ पर की गई है नहीं तो देखने को भी मिल रही है क्योंकि पहला सुमारी दूसरा सुमारी तिसरा सुमारी भी हुआ और तीनों दिन भाव काफी भविया मेला का भी आई वजन हुआ मेले के रूप में सरधालू दिखे है और मंदिर में भी काफी भीन रहा हम लोग कमेटी के और से कोशिस रहता है कि किसी भी सरधालू को दिकत ना हो उसके लिए हम लोगोंने पुरा सुरच्छा का व्योस्था रखे हुए है और इस बार हम लोग जिला पर्सासन को भी बहुत ही अच्छा मेला सावानी मेला का वजन किया जाएगा।